डियर एस्पिरेंट, जॉब अपडेट में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारा डिस्कशन होने वाला है small industries development bank of India SIDBI के बारे में। हालांकि मेरे चैनल पे जो मैक्सिमम स्टूडेंट हैं वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं और जैसे ही मैं नाम लेता हूं ना कि हम डिस्कशन करने वाले हैं बैंक की, वैसे शायद हो सकता है ना कि आपका इंटरेस्ट लूज हो जाता होगा, पर मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूं कि ये जो बैंक है और इसमें जो आपको जॉब प्रोफाइल मिलेगी ना वो बाकी बैंक से डिफरेंट मिलेगी। डिफरेंट इसलिए क्योंकि बाकी बैंकों में और भी बहुत सारे काम होते हैं, बट इस बैंक का जो काम है, इस बैंक का जो पर्पज है, जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है ना, जो छोटी इंडस्ट्रीज हैं उनको फंड करना, उनको डेवलप करना, उनको लोन प्रोवाइड करना, जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज आ रही हैं उनको कैसे इन्फोर्समेंट इन्फोर्स करना है, उस पर ये बेसिकली वर्क करते हैं। तो आप सोच के देखो ना, आपका पब्लिक इंगेजमेंट बहुत ज़्यादा रहेगा, आपके वजह से कोई बिजनेस कर रहा होगा, आपके वजह से किसी का परिवार सुखी होगा, मतलब इन शॉर्ट ये डायरेक्टली इंगेजमेंट होता है बिजनेस डेवलपमेंट से ना, और वो भी एमएसएमई सेक्शन से। तो यहाँ पे आपको जॉब करके मजा आएगा। वो जो ट्रेडिशनल बैंकिंग होती है जिसमें मैनेजर बन के आप बैठ जाते हो, कभी खाता ओपन कर रहे हो, कभी कहीं साइन कर रहे हो, कभी कुछ कर रहे हो, हालांकि वहां पे भी लोन का काम होता है, बट ये बैंक एकदम से पर्पज ड्रिवन है कि इसको एमएसएमई को चलाना है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस फॉर्म को भरिए, भले आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं। और आगे जहां पे क्वालिफिकेशन मेंशन है ना, वहां पे भी मेंशन है कि इंजीनियरिंग ब्रांच वाले जो इलेक्ट्रिकल के हैं, सिविल के हैं, मैकेनिकल के हैं, वो प्रीफर्ड होंगे। मतलब आपको इंटरव्यू में इसका फायदा भी मिलने वाला है। प्रीफर्ड लिखा हुआ है, इसका मतलब यही है। खैर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुका है। आप ये देख लो, ये आपकी स्टार्टिंग डेट है और यहाँ पे आपका एंड डेट दिया गया है, यहाँ पे आपके एग्जाम का टेंटेटिव डेट दिया गया है। तो मतलब आपको एकदम से ऑब्जेक्टिव ड्रिवन पढ़ाई करनी है भाई, एग्जाम फिक्स है, इस डेट में होगा तो दबा के पढ़ना है। सिलेबस भी ऐसा कुछ नहीं है कि इंजीनियरिंग वालों को बहुत टफ पड़ेगा, ऑलरेडी आप लोगों ने वो सारा चीज़ पढ़ा होगा। थोड़ा सा बस आपको प्रैक्टिस कर लेना है, क्योंकि इसका कट ऑफ जो बैंकिंग सिस्टम होता है, और यहाँ पे आगे मेंशन भी इनका कट ऑफ होता है, सेक्शनल कट ऑफ होता है, फिर टोटल कट ऑफ होता है, तो वो सब थोड़ा सा आपको ध्यान में रखने हैं। टाइम बेस्ड एग्जाम होता है, हर कट ऑफ के लिए, हर सेक्शन के लिए अलग अलग टाइम दिया जाता है। तो जैसे कि मैं पहले भी कह रहा था कि यहाँ पे जो आपको जॉब प्रोफाइल मिलेगी वो मेरे हिसाब से बाकी बैंक के जॉब प्रोफाइल से थोड़ी अच्छी होती है। अगर आपका इंटरेस्ट है इस टाइप की चीज़ों में, इंडस्ट्रीज़ का इवेल्युएशन करना, कोई स्टार्टअप कर रहा है उसका इवेल्युएशन करना कि हाँ आपको ये इस स्कीम में इतना पैसा मिल सकता है, ये सारी चीज़ें आपको करनी होती है। हालांकि बहुत सारी चीज़ें आपके जॉब प्रोफाइल में आगे मिलेगा, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो मैंने हाईलाइट किया हुआ है। सीट भी मतलब ठीक ठाक है, आज के टाइम में आप देख ही रहे हो कि गवर्नमेंट जॉब की प्रॉब्लम है, हंड्रेड सीट है, सैलरी भी बहुत अच्छी है, सेवेंटी थाउजेंड तो अप्रोक्सीमेट सैलरी है, बट इसके अलावा बहुत सारे अलाउंसेज आपको मिलते हैं। मैं आगे दिखाऊंगा, अलाउंसेज इन्होंने मेंशन कर रखा है तो मुझे सेपरेटली बताने की जरूरत नहीं है। हाँ एक चीज है कि अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको थ्री ईयर का बॉन्ड देना पड़ेगा। अगर आप उससे पहले छोड़ते हो तो दो लाख रुपए आपको पे करने पड़ेंगे। तो बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। और आज के टाइम में जॉब मिल जाए वो बहुत बड़ी बात है, जॉब छोड़ने की तो बात की बात है। हालांकि बहुत सारे लोग छोड़ते भी हैं जो टैलेंटेड होते हैं, पढ़ाई करते रहते हैं, कोई कुछ बन जाता है, कोई कुछ बन जाता है, तो छोड़ते हैं लोग, ऐसा नहीं है। बट ठीक है, जब उससे बड़ी जॉब मिल गई तो छोड़ने में क्या ही प्रॉब्लम है, दे देना यार दो लाख रुपए। और जैसा कि मैंने कहा कि जॉब प्रोफाइल के बारे में थोड़ा सा डिटेल में दिया गया, तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि किस तरीके से माइक जो आपकी micro small and medium enterprises हैं, फिर माइक्रो फाइनेंस है, स्टार्टअप कोई कर रहा है, गवर्नमेंट बहुत सारी पॉलिसीज लेके आ रही है, उसको किस तरीके से इंप्लीमेंट करना है। मतलब इन शॉर्ट बिजनेस से रिलेटेड आपका काम रहेगा। सोचो आप भी साइड बिजनेस कर सकते हो, आप खुद कर सकते हो, बीबी को करा सकते हो, किसी और का आइडिया चुरा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो आप। कोई आपको दे रहा है कि सर हम ये स्टार्टअप करने वाले हैं, पता चला कि वो करे ना करे आप ही करने लग गए। तो मतलब इन शॉर्ट आपको मजा आएगा इस जॉब प्रोफाइल में। मजा तब आएगा पहले जब सिलेक्शन होगा, तो सिलेक्शन लेने के लिए पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के लिए चाहिए मोटिवेशन। तो एक मोटिवेशन यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि पहले मिलेगी आपको सत्तर हजार की सैलरी, उसके अलावा ये देखो यार कितना अलाउंसेज लिख रखा है यार, ग्रेट्यूटी मिलेगी, ले, आपको लीव फेयर कंसेशन मिलेगा, आपके परिवार को मिलेगा, आपके बच्चों को मिलेगा, मेडिकल रिम्बर्समेंट मिलेगा और व्हीकल का मेंटेनेंस मिलेगा, व्हीकल का खर्चा मिलेगा। मतलब क्या क्या लिख रखा है भाई, education, book, newspaper, telephone, furniture, residence, internet, मतलब सब लगवा लो भाई, सारी फैसिलिटी। मतलब सारा खर्चा तो तुम्हारा यही कह रहा है, बस सब्जी रोटी दाल चावल नहीं दे रहा है यार, बाकी सारी चीजें तो दे ही रहा। आप क्या लोगे, बैंक का जान लोगे? तो इतनी सारी चीजें मिल रहा है। ऊपर से कार लेने के लिए, घर लेने के लिए आपको सब्सिडाइज अमाउंट पे दो तीन परसेंट पे लोन मिल जाता है, बाकी लोग ग्यारह परसेंट भर रहे हैं, आप दो तीन परसेंट भर रहे होगे, क्या चाहिए? तो बहुत सारा फैसिलिटी मिल रही है। तो ये मोटिवेशन है ना कि आपको पढ़ना चाहिए। खैर मोटिवेशन मिल गया है तो अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। प्रोविजन पीरियड रहेगा आपका दो साल का। अगर आप खराब काम करते हो तो आपके प्रोबेशन को दो साल से बढ़ा के चार साल किया जा सकता है। खराब काम मतलब कुछ भी हो सकता है, आपका बॉस आपसे खुश नहीं है, या फिर आप सच में खराब काम कर रहे हो, या फिर आप बहुत अच्छा कर रहे हो बट आपकी अफसर से आपकी पड़ती नहीं है, तो कुछ भी रीजन हो सकता है आपके प्रोबेशन पीरियड को बढ़ाने के लिए, ठीक है। रिलैक्सेशन की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो भी गाइडलाइन होगी सब आप लोगों को पता ही होगा, तो रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। बाकी सबके लिए भी वही चीज़ें हैं जो जो रिलैक्सेशन, तो ये इंपॉर्टेंट है नहीं हमारे लिए ना, तो हम सीधा स्लाइड करते जाते हैं। अब आप चाहिए तो आप पढ़ लेना। यहाँ पे वो सारी क्राइटेरिया दे रखा है पीएच के लिए, जो फिजिकली हैंडीकैप लोग हैं उनके लिए क्राइटेरिया दे रखा है कि किस कैटेगरी में आपको बिलोंग करना है, तो क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, कौन सी क्राइटेरिया आपको फुलफिल करना होगा, तब जाके आपको पीएच का जो है रिजर्वेशन वो मिलेगा। मतलब इन शॉर्ट वो सारे रिजर्वेशन की क्राइटेरिया हैं, तो आप देख लेना कि आप किसमें फुलफिल करते हो, उसके हिसाब से आप फॉर्म फिलअप कर देना। सिटीजनशिप की बात करें तो आपके पास है ही, आप थोड़ा नहीं पाकिस्तान से आए हो। बाकी एज की बात करें तो एज कैलकुलेशन होगा 4 मार्च से, ठीक है, और मिनिमम 21 होनी चाहिए जो कि आपकी हो गई होगी, मैक्सिमम 28 होनी चाहिए जो कि उम्मीद करते हैं नहीं हुई होगी। अगर आप कैटेगरी से हो तो आपको रिजर्वेशन का जो भी रिलैक्सेशन है वो मिल जाएगा, एज रिलैक्सेशन अगर आपको चाहिए तो, ठीक है। बाकी बात करते हैं कि आपका जो क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो कैसा था। जैसे मैं आपको बता रहा था, देखिए बैचलर डिग्री चाहिए लॉ में, ठीक है, या फिर बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए इंजीनियरिंग में। तो कोई भी इंजीनियरिंग कैंडिडेट इसको फिलअप कर सकता है, इवन ऑटोमोबाइल वाले। बहुत बार लोग पूछते हैं ऑटोमोबाइल एलिजिबल है कि नहीं, बट यहाँ पे देखो आपके लिए थोड़ा सा स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया है, preferably civil, electrical and mechanical, ठीक है। तो अब शायद तुमको थोड़ा सा सुकून मिल लगा ना कि जो मैकेनिकल को कहते हैं एवरग्रीन ब्रांच है, जो लेके तुम दुखी हो गए होगे, तो कहीं कहीं पे ये सारी चीजें थोड़ी सी लिखी मिल जाती हैं दिल को सुकून की तरह। Master degree in any discipline, मतलब बीए वाले अलाउ नहीं है भैया, आर्ट्स वाले अलाउ नहीं है, बीकॉम वाले भी अलाउ नहीं है, उनके पास एमकॉम होना चाहिए या बीए वालों के पास एमए होना चाहिए, मतलब मास्टर डिग्री होना चाहिए। बीएससी भी अलाउ नहीं है, मतलब उसके पास एमएससी होना चाहिए। तो अगर मास्टर डिग्री है किसी भी डिसिप्लिन में तो चलेगा, बट प्रीफर्ड किसको किया जाएगा यहाँ पे मेंशन कर रखा है, बेसिकली इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड के जो लोग हैं उनको प्रीफर्ड किया जाएगा। अब आप कहोगे कि ये प्रेफरेंस देंगे कैसे, एग्जाम में थोड़ा नहीं पता है कि इनको इनका बेसिकली क्या है, या पता भी रहेगा तो एग्जाम तो सबको एक ही देना है। हाँ बिल्कुल देना है, बट वो फायदा आपको थोड़ा बहुत इंटरव्यू में मिलता है, बट ऐसा भी नहीं है कि आपकी ये ब्रांच है तो इंटरव्यू में आपको भर भर के मार्क्स मिल जाएंगे और कोई कुछ नहीं कहेगा, आप एकदम से चला जाएगा सब कुछ नहीं। हाँ बट ये है कि प्रीफर्ड किया जाएगा आपको। अब कैसे प्रीफर्ड करेंगे भैया, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है तो मुझे भी पता नहीं है। कैंडिडेट जिनकी डिग्री अभी कंप्लीट नहीं हुई है भैया, मतलब सिंपल से ये कह रहे हैं कि जो लोग अपीयरिंग में हैं वो एलिजिबल नहीं है, तो आपको पूछने की जरूरत नहीं है कमेंट बॉक्स में और नहीं फॉर्म भरने की जरूरत है। अभी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, सेमेस्टर दीजिए, इसके बाद कर लेना जो करना हो, ठीक है। मतलब अभी आप ये मत कह देना कि सर ये मार्च तो चल ही रहा है, अप्रैल में हम पास हो जाएंगे तो क्या भर दें, नहीं भर सकते भैया, ठीक है, क्योंकि आपके मार्कशीट पे लिखा रहेगा ना यार आपका कब एग्जाम हुआ है, कब आपका रिजल्ट आया है, तो नहीं भर सकते हो। यहाँ पे परसेंटेज क्राइटेरिया भी दे रखा है, इसलिए यहाँ पे दिया है कि परसेंटेज को कैसे ट्रीट करना है। देखो मिनिमम परसेंटेज यहाँ पे चाहिए 60, ठीक है, और जो S C S T category के हों उनको 55 चाहिए। तो एक बात ध्यान रखना है कि अगर आपका 59.99 है तो ये नहीं कहोगे कि थोड़ा सा तो बचा है यार 60 मान लो, जो अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला है वो लगा के, तो ये कहते हैं नहीं हम उसको 60 नहीं मानेंगे, लेस देन 60 मानेंगे तो आप एलिजिबल नहीं रहोगे।
और 55% वालों के लिए अगर भैया आप एकदम थोड़ा सा भी कम हो ना, पॉइंट जीरो वन परसेंट से भी कम हो ना, तो भी ये नहीं मानेंगे, वो कहेंगे नहीं आप कम हो, आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। कई बार ऐसा होता है ना कि थोड़े से से रह जाता है। अब ग्रेड को कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि अगर आपकी यूनिवर्सिटी ने फॉर्मूला दिया है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं दिया है तो हम दे रहे हैं, इस तरीके से कैलकुलेट कर लेना। ये आपका जो है सीजीपीए है उसके हिसाब से यहाँ पे आपका इक्विवेलेंट परसेंटेज है। तो सीजीपीए है, अगर आपकी यूनिवर्सिटी का फॉर्मूला है तो, तो ठीक है, उसके हिसाब से 60% हो जाना चाहिए, नहीं है तो ये फॉर्मूला आपको अप्लाई कर लेना है। खैर ये सब चीज़ें हमारे काम की नहीं है, जो काम की हैं वहां पे हाईलाइट किया हुआ आपको मिल जाएगा। एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या है, तो एग्जाम होगा आपका पूरा ऑनलाइन, एक ऑब्जेक्टिव है एक सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव वाला भी होगा ऑनलाइन, उसके लिए भी आपको कंप्यूटर में टाइप करके ही लिखना होगा। पहले बात कर लेते हैं ऑब्जेक्टिव के लिए। तो इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर होगा, इसकी लैंग्वेज केवल इंग्लिश में होगी। इंग्लिश का पेपर है तो इंग्लिश में ही होगा ना भाई। 30 क्वेश्चन, 30 मार्क्स, 20 मिनट। इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना, ये 20 मिनट्स तक ही पेपर आपको डिस्प्ले होगा, उसके बाद ये डिसअपियर हो जाएगा। ऐसा नहीं कि आप इसका टाइम यहाँ लगा रहे हो, उसका टाइम यहाँ लगा रहे हो, ऐसा यहाँ पे नहीं चलेगा। और इस बात का भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ भी है। अगर आप ओवरऑल कट ऑफ क्वालिफाई कर रहे हो, सेक्शनल कट ऑफ क्वालिफाई नहीं कर रहे हो, तो आप एलिजिबल नहीं होगे इंटरव्यू के लिए। खैर एक बड़ी बढ़िया चीज लगी इनकी कि इन्होंने जनरल अवेयरनेस में साफ साफ मेंशन कर रखा है कि भैया हम बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे। सोशल इशू भी मेंशन कर रखा है, बट ये मान के चलो कि इनके 90% या 80% क्वेश्चन एटलीस्ट मान के चलो आप कि बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमिक्स से रिलेटेड रहेंगे। Total question 50, total marks 50, time 30, बहुत होता है इतना टाइम तो, ठीक है। और जनरल एप्टी की बात करें, एप्टी और सॉरी रीजनिंग एप्टीट्यूड की बात करें तो ये 40 क्वेश्चन, 60 मार्क्स और 40 मिनट। उसी तरीके से एप्टी की बात करें तो 40 क्वेश्चन, 60 मार्क्स और 30 मिनट, ठीक है। तो ये टोटल हो जाता है आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे दे रखे हैं और ये टोटल मार्क्स हो जाता है वो 200 हो जाता है, टोटल टाइम हो जाता है 120 मिनट्स, मतलब दो घंटे। बट ये टाइम इन्होंने इंडिविजुअली बांट रखा है, यहाँ पे आपको टोटल कट ऑफ भी बनाया जाएगा और इंडिविजुअल कट ऑफ भी बनाया जाएगा आपका, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब भैया इसके बाद आपका एक डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी होगा। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में आपको दो एस्से लिखने होंगे। एक चीज और मैं बताना भूल गया कि एक जो इंग्लिश का पेपर है ये तो केवल इंग्लिश में रहेगा, बाकी ये जो पेपर आपको नजर आ रहे हैं ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे, ठीक है। तो इंग्लिश का पेपर छोड़ के बाकी सारी चीजें आप हिंदी में भी कर सकते हैं, अगर किसी को इंग्लिश में प्रॉब्लम है उसके लिए है ये। ये जो आपका है डिस्क्रिप्टिव में नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे 3, टोटल मार्क रहेगा 50, दो, दो आपको एस्से लिखने हैं 20 20 मार्क्स का और एक आपको बिजनेस लेटर लिखना है, तो लिख के प्रैक्टिस कर लेना, हो जाएगा, आसान चीज है, बहुत आसान चीज है। और इसको आपको टाइप करना है कंप्यूटर में, टोटल टाइम मिलेगा आपको 60, ठीक है।
तो ये टोटल मार्क्स जो हो गए आपके, टोटल मार्क्स हो गए 250। तो 250 का हो गया आपका रिटर्न। अब जो लोग रिटर्न में क्वालिफाई होंगे उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब रिटर्न में क्वालिफाई होने का थोड़ा सा प्रोसेस समझ लेते हैं। पहले भी मैंने बताया, इंडिविजुअल कट ऑफ निकाला जाएगा। अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वालिफाई होते हो तभी आपकी सब्जेक्टिव वाली कॉपी, मतलब सब्जेक्टिव वाला कॉपी क्या है, कंप्यूटर वाला जो असेसमेंट है वो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अगर आप ऑब्जेक्टिव में ही क्वालिफाई नहीं होते हो तो आपका ये डिस्क्रिप्टिव वाला टेस्ट चेक ही नहीं किया जाएगा। अब अगर यहां पे आप क्वालिफाई कर जाते हो, ये आपका चेक किया जाएगा, फिर टोटल में से 250 में से कट ऑफ बनाया जाएगा कि कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाना है। ठीक है, तो ये सारी चीजें समझ में आ गई आपको। एक चीज और आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो ऑप्शंस होंगे वो चार नहीं पांच होंगे, जनरली बैंक में होता है, और निगेटिव मार्किंग है वन बाई फोर का। अगर एक क्वेश्चन गलत करते हो तो वन बाई फोर आपको निगेटिव मार्किंग मिलेगी, तो तुक्का नहीं लगाना है, क्योंकि इससे पहले तुक्का में सही होने की जो प्रोबेबिलिटी होती है चार ऑप्शन में वो घट गई है। पहले 25 होती थी, अब हो गई है वो 20। ठीक है, तो गलत होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे और जैसे ही गलत होगा वन बाई फोर आपको मिल जाएगा। चलिए यहाँ पे वही चीजें हैं जो मैंने आपको पहले बताया। Cut off may be required two stage. पहला इंडिविजुअल है आपका, जो इंडिविजुअल कट ऑफ है, सेक्शनल कट ऑफ है, उसके बाद टोटल ओवरऑल कट ऑफ आपका लिया जाएगा। ये सारी चीजें जो मैंने आपको पहले ही बता दिया है वही यहाँ पे मेंशन कर रखा है, मैंने हाईलाइट किया है। ये एडवर्टीजमेंट मैं Telegram चैनल पे शेयर कर दूंगा, वहां पे भी आप देख पाओगे, पढ़ पाओगे, आप खुद भी जाके डाउनलोड कर सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं। अगर आपको, आप में से जो कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी के हैं जैसे S T S C O B C, अगर उनको चाहिए कि प्री रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग ले लें, मतलब किस तरीके से टेस्ट होता है, किस तरीके से लिखना है, किस तरीके से अपीयर होता है, वो कहाँ से क्या करना है, तो वो आपको दिया जाएगा। उसके लिए आपको इंटरेस्ट दिखाना है, फिर कुछ कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट करेंगे। अगर आप एलिजिबल होगे तो एक पर्टिकुलर सेंटर होगा जहाँ पे बुला के आपको वो ट्रेनिंग दिया जाएगा एग्जाम का। ठीक है, सारे लोग एलिजिबल नहीं है, कैटेगरी यहाँ पे मेंशन कर रखा है, यही लोग एलिजिबल हैं। चलिए अब बात करते हैं हम ऑनलाइन एग्जामिनेशन की। पहले भी हमने बात कर लिया है। तो ऑनलाइन ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो है पूरे इंडिया में कंडक्ट किया जाएगा। बहुत सारे सेंटर हैं, आगे मैं आपको दिखा दूंगा, आपको तकलीफ नहीं होगी किसी भी चीज़ की। हाँ, आपको जब ऑनलाइन फॉर्म आप फिलअप करोगे तो वहाँ पे प्रीफर्ड प्रेफरेंस आपसे पूछेगा कि आप कौन कौन से सेंटर प्रीफर्ड कर रहे हो, उसी में से सेंटर आपको दे दिया जाएगा। इंटरव्यू सेंटर की बात करें तो इतने सारे इंटरव्यू के सेंटर्स हैं। पहले रिटर्न क्वालिफाई कर लीजिए, फिर तो इंटरव्यू कहीं पे भी जाके दे लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, और जो प्री एग्जाम ट्रेनिंग वाली बात है वो आप जब इंटरेस्ट शो करोगे तो आपको अलग से मैसेज ईमेल आ जाएगा कि भाई यहाँ पे आपकी प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग होने वाली है, आ जाइए। ठीक है, और सबको नहीं आएगा। ठीक है, वो लोग शॉर्टलिस्ट करेंगे तो उस हिसाब से वो आपको भेजेंगे। List of document produce at the time of interview, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ये तो इंटरव्यू के टाइम पे चाहिए, तो रिटर्न के टाइम पे ऐसे कुछ जरूरत है नहीं, बट आप देख लेना कि वो सारी चीज़ें आपके पास है या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हमारे काम की हैं नहीं, हम थोड़ा सा फटाफट आगे बढ़ते हैं।
और एक चीज़ और है यहाँ पे कि आपका जब एग्ज़ाम देने जाओगे ना तो आपका टेम्परेचर मेजर किया जाएगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है, ऐसा लगता है कि आपको कुछ सिम्टम्स हैं कोविड वोविड का, तो आपको एग्जामिनेशन नहीं दिया जाएगा। तो अगर कुछ है प्रॉब्लम, टेम्परेचर ज़्यादा है तो थोड़ा टैबलेट वैबलेट खा के जाना, ऐसा नहीं कि पता चले कि एग्ज़ाम में ही नहीं बैठ रहे हो। बाकी सारी चीज़ें हैं एज इट इज़, आपको बहुत ज़रूरी है नहीं, चाहिए तो आप पूरा एडवर्टीजमेंट पढ़ सकते हो। बाकी फ़ी की बात करें तो भैया यही थोड़ा ज़्यादा रहती है बैंक के एग्ज़ाम्स में, और ये तो गलत बात है यार, जो लोग स्टाफ के लोग हैं जो पैसे कमा रहे हैं उनसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है, और जो बेचारा प्रिपरेशन कर रहा है, प्रिपरेशन करने में भी कुछ लोग की इनकम होगी अच्छी खासी, बट बहुत सारे लोग की ना भी होगी तो उनको कोई बेनिफिट्स नहीं है। खैर कोई बात नहीं। किस तरीके से अप्लाई करना है वो सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे दिया गया है। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है, बाकी जो जो चीज़ें अपलोड करना है वो आप एक बार ध्यान से देख लेना। यहाँ पे थंब भी अपलोड करना होता है ना, एक थंब लगा के उसको स्कैन करके वो भी अपलोड करना होता है, तो वो सारी चीज़ें आप रख लेना। और ना भी रखोगे तो जब वो फॉर्म आएगा तो जब अपलोड करोगे तभी आगे जाएगा, आगे उससे जाएगा नहीं। बाकी किस तरीके से अप्लाई करना है सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको मेंशन कर रखा है। वैसे आप सभी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो, क्या ही आपको दिक्कत होगी फॉर्म फिलअप करने में। आप लोग फॉर्म फिलअप करते करते थक गए होगे, हालांकि अपेयरिंग वाले तो एलिजिबल भी नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि पहली बार भर रहे हैं, नहीं पता है। बाकी चीज़ें दे रखा है कि सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन और हैंड राइटिंग का एक डिक्लेरेशन, ये सब नहीं अपलोड करोगे तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा, मतलब फर्दर सबमिट ही नहीं होगा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको कर लेने हैं। चलिए अब बाकी डिटेल दे रखा है कि आपको किस तरीके से करना है, तो अगर आपको कहीं पे प्रॉब्लम है तो पढ़ सकते हो, अगर उससे के बाद भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे भी मैसेज कर देना, मैं भी बता दूंगा देख के कि क्या इशू आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। हम लोग जुड़े रहते हैं, Telegram ग्रुप है, इतना बड़ा फैमिली आपकी, कुछ फोर फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास स्टूडेंट हैं। आप वहाँ पे जुड़िए, अगर आपने नहीं जुड़ा है आपस में डिस्कस करिए। वो प्लेटफॉर्म ही इसीलिए होता है कि आपका जो ग्रीवेंसेज हैं, जो एक दूसरे की प्रॉब्लम है, वहाँ पे समझें, सॉल्व करें। तो at the rate Manu academy official search करना है, ये Telegram ग्रुप है, ज्वाइन हो जाना है। और at the rate Manu academy search करना है, ये Telegram चैनल है, आप वहाँ पे भी ज्वाइन हो जाइए। ये चीज़ मैंने आपको पहले बताया कि इंग्लिश को छोड़ के बाकी चीज़ें हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेंगी। Only candidate willing to serve anywhere in the India, एक भारत माता, हम भारत के नागरिक, अगर ऐसी फीलिंग है तो अप्लाई करिए, अदरवाइज गुड बाय बोल दीजिए। अब यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो चाहिए at the time of interview और in the in the exam, मतलब एक आईडी प्रूफ चाहिए तो कौन कौन सा चलेगा वो यहाँ पे मेंशन कर रखा है, नियर अबाउट सारा मेंशन कर रखा है। बस राशन कार्ड लेके नहीं चले जाना है और लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस लेके नहीं चला जाना, ड्राइविंग लाइसेंस चलेगा, लर्निंग वाला नहीं चलेगा, ठीक है। चलिए अब दे रखा है यहाँ पे कि आपको जब एग्जाम देने जाओ ऑनलाइन तो ध्यान रखना, कई सारे लोग भूल जाते हैं ना, माशा अल्लाह होते हैं, उनका दिमाग कहीं और रहता है, दिल कहीं और रहता है, पहुंच जाते हैं एग्जाम देने। कह रहे हैं कि आपके पास तो पहले कॉल लेटर होना चाहिए, इसके बाद एक आईडी प्रूफ होना चाहिए और आईडी प्रूफ का फोटो भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पहुंच गए ऐसे ही, ये फोटो जमा कराएंगे वो फोटो कॉपी, तो वो आपको लेके जाना है, फोटो नहीं फोटो कॉपी, जेरोक्स कॉपी, ठीक है, वो आपको लेके जाना है वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में।
ये बेसिकली गाइडलाइन दे रखा है इन्होंने कि कई सारे लोग होते हैं ना कि वो भूल जाते हैं, बाद में मेल करते रहते हैं कि सर मैं अपना रजिस्ट्रेशन भूल गया, ये भूल गया। तो भैया ये कह रहे हैं कि फॉर्म फिलअप कर लेना, उसके बाद उसको प्रिंट करके रख लेना, इन फ्यूचर आपको काम आएगा वो सब चीज़ें। तो बैंक से रिक्वेस्ट मत करना कि आप मेरा बता दो मैं भूल गया, मेरा खो गया, ये सारी चीज़ें। ये आपको एग्जामिनेशन सेंटर है, कुछ जो यहाँ पे मेजर कैंडिडेट हैं जिन स्टेट के मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, आप अपने स्टेट का देख पाओगे, आप जो भी प्रिफर्ड दोगे उसके हिसाब से मिलेगा। और ये बेसिकली सेल्फ डिक्लेरेशन है, क्या क्या आपका है, यहाँ पे साइन करना है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये हो गया एंड। होप सो कि आप अप्लाई कर लोगे। मुझे तो लगता है कि आपको अप्लाई करना चाहिए, रीजनिंग एप्टी इंग्लिश ही तो पढ़ना है यार, पढ़ लेना, ठीक है। एग्जाम दे के आओ कैसा लगता है। चलिए, this is the end of this video, all the best, good luck.